तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester physical pharmaceutics में यूनिट नंबर थ्री, और यूनिट नंबर थ्री के लास्ट लेक्चर में हमने coarse dispersion, suspension, interfacial property of suspended particle, settling of suspension and formulation of flocculated and deflocculated suspension तक कवर किया था। अब आज का जो आपका लेक्चर है वो emulsion के ऊपर है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपने फर्स्ट सेमेस्टर में फार्मास्यूटिक्स में पढ़ा होगा कि emulsion क्या होता है। तो आज बहुत ही डिटेल स्टडी हम करेंगे, emulsion क्या होता है, emulsion का क्लासिफिकेशन, कौन-कौन से प्रिजर्वेटिव हम यूज करते हैं ताकि आपका emulsion खराब ना हो, emulsion किस तरह से बनता है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ emulsion, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज हैं emulsion की, आइडियल प्रॉपर्टी, और साथ में कौन-कौन सी दिक्कत आ सकती है emulsion को बनाने के दौरान। तो बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं emulsion से रिलेटेड। देखो emulsion होता क्या है, theories of emulsification, micro emulsion, multiple emulsion, stability of emulsion के बारे में, कौन-कौन से प्रिजर्वेटिव हम यूज करते हैं emulsion को बचाने के लिए, साथ ही साथ rheological property of emulsion and emulsion formulation by HLB method. तो सारा सब कुछ आज के सिंगल लेक्चर में हम कवर करेंगे। लेक्चर को ध्यान से सुनना, और ये लेक्चर मैं फर्स्ट सेमेस्टर में भी ऐड कर दूंगा प्लेलिस्ट में, क्योंकि वहां पर भी emulsion पूछा जाता है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन Depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो जरूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। लास्ट लेक्चर में आपने सस्पेंशन पढ़ा था, तो सस्पेंशन में आपने क्या देखा था कि वहां पर लिक्विड फेज होता है, साथ ही साथ इनसॉल्युबल सॉलिड पार्टिकल वहां पर सस्पेंड होते हैं। एक तो होते हैं सॉलिड पार्टिकल और एक फेज होता है लिक्विड फेज। ठीक है, लिक्विड फेज को हम बोलते हैं डिस्पर्जन मीडियम, और यहाँ पर जो सॉलिड है वो यहाँ पर डिस्पर्स्ड है, that's why it is known as dispersed phase. ये लास्ट लेक्चर की बात है। अब emulsion क्या होता है वो सुनो। जैसा कि आपने देखा सस्पेंशन में एक लिक्विड है और एक सॉलिड है, पर emulsion में दोनों ही लिक्विड होते हैं। ठीक है, emulsion में क्या होता है कि जो डिस्पर्जन मीडियम है, डिस्पर्जन मीडियम वो भी लिक्विड है, और यहाँ पर जो डिस्पर्स फेज है वो भी लिक्विड है, डिस्पर्स फेज भी लिक्विड है, डिस्पर्जन मीडियम भी लिक्विड है। अब emulsion में हम क्या करते हैं, emulsion में हम दो इमिसिबल लिक्विड को मिक्स करते हैं, मतलब दो ऐसे लिक्विड जो कि मिक्स नहीं हो सकते। इमिसिबल का मतलब होता है दो ऐसे लिक्विड जो कि मिक्स नहीं हो सकते, फिर भी हम उन्हें मिक्स कर देते हैं और emulsion बना देते हैं। तो emulsion में हम क्या करते हैं, दो इमिसिबल लिक्विड को मिक्स करते हैं। अब आप बोलोगे सर अगर दो इमिसिबल लिक्विड है, दोनों मिक्स हो ही नहीं सकते, तो फिर आप उसे मिक्स कैसे करते हो? तो देखो, जैसे ऑयल और वाटर, पानी और तेल कभी मिक्स नहीं हो सकता, पर हम मिक्स कर सकते हैं with the help of emulsifying agent. तो इमल्सिफाइंग एजेंट की मदद से हम क्या करते हैं, दो इमिसिबल लिक्विड को मिसिबल बना देते हैं। क्या बना देते हैं, मिसिबल बना देते हैं, और दोनों अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो emulsion क्या होता है, emulsion एक बाइफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म है। दो फेज है, एक डिस्पर्स फेज है, एक डिस्पर्जन मीडियम है। जो डिस्पर्स फेज है वो भी लिक्विड है और जो डिस्पर्जन मीडियम है वो भी लिक्विड है। ठीक है, तो emulsion is a biphasic liquid dosage form in which dispersed phase and dispersion medium both are in liquid format. ठीक है, और आप बोल सकते हैं कि emulsion में दो इमिसिबल लिक्विड को हम मिक्स करते हैं, जैसे कि ऑयल एंड वाटर, ये दोनों मिसिबल नहीं है, ये इमिसिबल है आपस में, फिर भी हम इन्हें मिसिबल बनाते हैं with the help of emulsifying agent. तो emulsion में क्या होता है, दो इमिसिबल लिक्विड को हम मिसिबल बनाते हैं with the help of emulsifying agent. तो देखो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कि emulsion is a biphasic liquid dosage form. Here two immiscible liquid are mixed together with the help of emulsifying agent. अब यहाँ पर आपको दो फेज देखने को मिलेंगे, डिस्पर्स फेज, डिस्पर्जन मीडियम, और दोनों ही यहाँ पर लिक्विड फेज होते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं वाटर है, ऑयल है, दोनों आपस में मिक्स नहीं है, इमिसिबल है, पर हमने क्या करा, इमल्सिफाइंग एजेंट डाला और इन दोनों को मिसिबल बना दिया। यहाँ पर लिखा है कुछ एग्जाम्पल है इमल्सिफायर के, जैसे लेसिथिन हो गया, डाई एसिटाइल टार्ट्रिक एसिड हो गया, एस्टर ऑफ मोनोग्लिसराइड्स हो गए, मस्टर्ड्स हो गए। तो ये एग्जाम्पल हो गए आपके इमल्सिफायर्स के। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। Emulsion क्या होता है, emulsion एक बाइफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म है जहां पर दो इमिसिबल लिक्विड हम मिक्स करते हैं with the help of emulsifying agent. Clear है, यहाँ पर दो फेज होते हैं, डिस्पर्स फेज, डिस्पर्जन मीडियम, दोनों ही लिक्विड स्टेट में होते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं टाइप्स ऑफ emulsion की हम बात करते हैं। तो चार तरह के emulsion के टाइप्स होते हैं। पहला ऑयल इन वाटर, दूसरा वाटर इन ऑयल, तीसरा multiple emulsion और फोर्थ है microemulsion. चार तरह के emulsion आपको देखने हैं, oil in water, water in oil, multiple emulsion, micro emulsion. तो थोड़ी थोड़ी बातें आपको याद रखनी है। जैसे अगर मैं बात करूं ऑयल इन वाटर emulsion की, तो ऑयल इन वाटर, देखो ध्यान से सुनो, ऑयल इन वाटर, तो वाटर पहले से है, ज्यादा है, तो जो पीछे होता है ना वो ज्यादा होता है, ठीक है। ऑयल इन वाटर, तो हम ऑयल डाल रहे हैं वाटर में, तो फेस कैसा रहेगा, एक्वस emulsion रहेगा क्योंकि पानी ज्यादा है। अब दूसरा देखो आप, वाटर इन ऑयल, ठीक है, तो वाटर इन ऑयल में क्या होने वाला है, ऑयल emulsion होने वाला है, क्योंकि वाटर किस में डाल रहे हैं, ऑयल में डाल रहे हैं, तो ये क्या हो गया आपका, ऑयल emulsion हो गया। तो ध्यान रखना जो पीछे होता है वो ज्यादा होता है, ठीक है। यहाँ पर वाटर है तो एक्वस emulsion हो गया, और यहाँ पर पीछे ऑयल है तो ऑयल emulsion हो गया, ठीक। अब देखो आप, in this type of emulsion the oil will be the disperse phase. ये बात ध्यान रखना कि अगर आपको ये सब देखने को मिल जाए कि ऑयल इन वाटर emulsion क्या होता है, वाटर इन ऑयल emulsion क्या होता है, तो आपको सिंपल सा याद रखना है कि जो पीछे वाला होता है ना वो डिस्पर्जन मीडियम होता है। क्या होता है, डिस्पर्जन मीडियम। यहाँ पर भी ऑयल क्या हो गया, डिस्पर्जन मीडियम। आपको इतना सा याद रखना है। तो पीछे वाला डिस्पर्जन मीडियम हो गया, तो आगे वाला क्या होगा, डिस्पर्स्ड फेस। तो आपको याद रखना है आगे वाला तो होगा डिस्पर्स्ड फेस और पीछे वाला क्या होगा, पीछे वाला होगा डिस्पर्जन मीडियम, ठीक है। अब जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ कि वाटर यहाँ पे क्या हुआ, डिस्पर्जन मीडियम हुआ, तो लिखा होगा देखो water will be the dispersion medium. तो सीधा सा है, सिंपल सा है, जो पीछे होता है ना वो ज्यादा भी होता है और वो डिस्पर्जन मीडियम होता है। क्लियर हो गया आपको। ऑयल इन वाटर emulsion, तो वाटर यहाँ पे क्या हुआ, ज्यादा है क्योंकि पीछे आ रहा है और डिस्पर्जन मीडियम हो गया। अभी यहाँ पर देखो वाटर इन ऑयल, ऑयल पीछे आ रहा है मतलब ऑयल का अमाउंट ज्यादा है और ऑयल क्या हो गया, डिस्पर्जन मीडियम हो गया, ठीक है। अब आगे देखो multiple emulsion और microemulsion बता रखे हैं। तो multiple emulsion में क्या होता है, जैसे ऑयल वाटर ऑयल या फिर वाटर ऑयल वाटर, ऐसे याद रखो वाओ। देखो मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ multiple emulsion. जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर डायग्राम में सबसे पहले आपको दिख रही है ये ऑयल फेस, ठीक है, ये क्या है, ऑयल फेस है, ये दिखा रखा है आपको एरो से, this one is oil phase. अब उसके ऊपर आपको दिख रहा है वाटर फेस, ये जो ब्लू कलर से मैंने दिखा रखा है this one, this one is water phase. फिर इसके अंदर जो आपको दिख रहा है ये ऑयल आ गया वापस। तो हमने क्या बोला, ऑयल वाटर ऑयल। तो यहाँ पर पहले क्या होगा, ऑयल होगा वाटर होगा ऑयल होगा, या फिर एक कंडीशन ये भी बन सकती है वाटर ऑयल वाटर। तो या तो ऑयल वाटर ऑयल या वाटर ऑयल वाटर, इस तरह से emulsion बनेंगे। तो जब एक से ज्यादा emulsion बन रहा है तो हम इसे multiple emulsion कहेंगे, क्योंकि नॉर्मल तो हमने क्या बोला, oil in water, water in oil, ठीक है। पर यहाँ पर अगर ऑयल लगा दूं और यहाँ पर वाटर, तो ये multiple emulsion बन चुके हैं। जनरली तो हमने क्या देखा था, oil in water, water in oil, पर यहाँ पर ऑयल इन वाटर फिर ऑयल, और ये वाव याद रख लो आप, ठीक है।
नेक्स्ट देखो micro emulsion. Micro emulsion is a thermodynamically stable fluid that differ from kinetically stable emulsion which will separate into oil and water over time. देखो जो microemulsion होते हैं ना आपके, वो थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होते हैं, ठीक है। स्टेबल emulsion का मतलब होता है कि यहाँ पर ऑयल और वाटर जो है काफी अच्छे से मिक्स्ड है, वो अलग-अलग नहीं होंगे, स्टेबल है। तो स्टेबल emulsion का मतलब क्या होता है, जहां पर ऑयल और वाटर बहुत ही अच्छे से मिक्स है, वो अलग नहीं होने वाले, उन्हें हम कहते हैं स्टेबल emulsion. तो जो microemulsion होते हैं वो थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होते हैं। और microemulsion की पार्टिकल साइज होती है 10 नैनोमीटर थ्रू 300 नैनोमीटर। इसके स्मॉल पार्टिकल साइज होते हैं और यहाँ पर microemulsion appear as a clear और ट्रांसलूसेंट सॉल्यूशन। क्लियर सॉल्यूशन क्यों होता है, ट्रांसलूसेंट सॉल्यूशन क्यों होता है? क्लियर सॉल्यूशन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल साइज इतनी छोटी है कि वो विजिबल भी नहीं है, ठीक है। तो microemulsion are thermodynamically stable, जहां पर डिस्पर्स फेज डिस्पर्जन मीडियम आपस में अच्छे से घुले हुए हैं, या फिर आप बोल लो ऑयल और वाटर आपस में अच्छे से मिक्स हुए हुए हैं, घुले हुए हैं। और यहाँ पर जो पार्टिकल साइज होता है वो 10 नैनोमीटर टू 300 नैनोमीटर होता है, और पार्टिकल साइज कम होने की वजह से हम इसे बोलते हैं क्लियर और ट्रांसलूसेंट सॉल्यूशन। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया microemulsion क्या होते हैं, multiple emulsion क्या होते हैं, ऑयल इन वाटर emulsion क्या होता है, वाटर इन ऑयल emulsion क्या होता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Some instability occur during storage and formulation of emulsion. जब भी हम emulsion बनाते हैं या फिर emulsion बनाने के बाद हम उसे स्टोर करके रखते हैं, या तो बनाते टाइम या स्टोर करते टाइम emulsion में कई तरह की प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे creaming, coalescence, breaking, flocculation, phase inversion और फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज में भी चेंज आ सकता है। तो वन बाय वन डिटेल में देखेंगे कि ये कौन-कौन से चेंज है जो कि emulsion को बनाने के दौरान और emulsion को बनाने के बाद जब आप उसे स्टोर करके रखेंगे तो आपको देखने को मिल सकते हैं। ये कौन-कौन सी दिक्कत है emulsion की। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्रीमिंग से। देखो क्रीमिंग क्या होता है, ध्यान से सुनना। The rise of dispersed particle to the surface of an emulsion is referred to as a creaming. जैसा कि आप जानते हैं emulsion क्या होता है, emulsion एक बाइफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म है जहां पर दोनों ही फेज लिक्विड में है, और जो ज्यादा होता है उसे हम क्या कहते हैं, डिस्पर्जन मीडियम कहते हैं, और जो कम होता है उसे हम क्या कहेंगे, जैसे मैं ग्रीन कलर से कम बना रहा हूं तो इसे हम क्या कहेंगे, डिस्पर्स फेज कहेंगे।
ठीक है, अब ये डिस्पर्स फेज क्या होते हैं, धीरे धीरे ऊपर आके इस तरह से डिपॉजिट होना शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर अपवर्ड क्रीमिंग हो जाती है। ये जो डिस्पर्स फेज है ये ऊपर की तरफ आके शिफ्ट हो जाते हैं, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं अपवर्ड क्रीमिंग। तो क्रीमिंग एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपके डिस्पर्स्ड पार्टिकल ऊपर की तरफ आ जाते हैं, सरफेस की तरफ। ठीक है, देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सरफेस की तरफ आ चुके हैं डिस्पर्स पार्टिकल। अब आप बोलोगे सर पार्टिकल कहाँ से आ गए, यहाँ तो दोनों लिक्विड है। अरे तो भैया लिक्विड के पार्टिकल बोल रहा हूँ, ठीक है, लिक्विड के मॉलिक्यूल बोल रहा हूँ। Here oil have low density so they come together at the surface of emulsion. अगर मैं बात करूं ऑयल इन वाटर emulsion की, तो आप सभी को पता है वाटर पीछे है, मतलब वाटर है डिस्पर्जन मीडियम, मतलब वाटर है ज्यादा अमाउंट में, तो ये क्या है ज्यादा अमाउंट में वाटर, और ऑयल क्या है कम अमाउंट में। तो ऑयल में क्या होता है, oil have low density, oil की डेंसिटी कम होती है, तो ये आपस में जुड़ के सरफेस पे आ जाते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है ये सरफेस पे आ चुके हैं आपस में जुड़कर। और अगर ये ऊपर की तरफ आके सरफेस पे आ रहे हैं तो इस तरह की क्रीमिंग को हम बोलेंगे अपवर्ड क्रीमिंग, क्योंकि ये ऊपर की तरफ आ रहे हैं। वहीं अगर मैं बात करूं वाटर इन ऑयल emulsion की, तो आपको पता है जो पीछे होता है वो ज्यादा होता है, मतलब ये क्या है ऑयल है, और ये क्या है नीचे वाटर है। ठीक है, आप सभी को पता है कि जो ऑयल है उसका अमाउंट ज्यादा है एज कंपेयर टू वाटर, तो यहाँ पर क्या क्रीमिंग होगी, यहाँ पर डाउनवर्ड क्रीमिंग होगी। तो ध्यान रखना डाउनवर्ड क्रीमिंग कहाँ पर होती है, जहां पर वाटर इन ऑयल emulsion होता है, और अपवर्ड क्रीमिंग कहाँ पर होती है, जहां पर ऑयल इन वाटर emulsion होता है। यहां तक आपको क्लियर हो गया। और क्रीमिंग क्या होती है, क्रीमिंग एक प्रोसेस है जहां पर जो डिस्पर्स पार्टिकल होते हैं वो आपस में जुड़ के सरफेस पे चल जाते हैं, या तो वो टॉप पे चले जाएंगे या फिर वो बॉटम में आ जाएंगे। इस प्रोसेस को हम कहते हैं creaming. Now next is coalescence. देखिए कोलेसेंस क्या होता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं डिस्पर्स पार्टिकल है, डिस्पर्स फेज है, ठीक है, वो कैसे होते हैं, स्टिकी नेचर के होते हैं। अगर मैं बात करूं ऑयल के पार्टिकल है, मान लीजिए ये पार्टिकल किसके हैं, ऑयल के पार्टिकल है, ठीक है, ये डिस्पर्स थे पहले, अलग अलग थे, इस तरह से अलग अलग थे, पर बाद में क्या हुआ, ऑयल पार्टिकल जो होते हैं स्टिकी नेचर के होते हैं, तो हो सकता है ये पास में आके इस तरह से फ्लोक्यूल क्रिएट कर ले, एक तरह से फ्लोक्यूल ही बोलेंगे मैंने, ठीक है। तो कोलेसेंस क्या होता है, जहां पर डिस्पर्स पार्टिकल मतलब ऑयल पार्टिकल स्टिकी नेचर होने की वजह से आपस में अट्रैक्शन कर लेते हैं और इसकी वजह से एग्रीगेट बन जाता है। इस तरह से आपको देखने को मिलेगा ये एग्रीगेट, और एक बड़ा पार्टिकल यहाँ पे बन जाता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी emulsion में, ठीक है। कोलेसेंस प्रॉब्लम क्या होती है, कोलेसेंस एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपके oil particle, disperse particle sticky nature होने की वजह से आपस में जुड़ जाते हैं, एग्रीगेट बना लेते हैं, एक बड़ा पार्टिकल बना लेते हैं और emulsion में दिक्कत देते हैं।
नेक्स्ट है आपका क्रैकिंग। क्रैकिंग क्या होता है, ध्यान से सुनना। अगर आपको emulsion बनाना है तो आपको ऑयल और वाटर का रेशियो परफेक्ट रखना है। अगर एक स्टेबल emulsion चाहिए तो ऑयल और वाटर का रेशियो कैसा रखना है, परफेक्ट रखना है, जितना लिखा हुआ है आईपी में उतना ही रखना है। पर अगर आपने इम्प्रॉपर रेशियो रखा, ऑयल का कुछ और रेशियो रख दिया, वाटर का कुछ और रेशियो रख दिया, इम्प्रॉपर रेशियो रखा, तो उसकी वजह से क्रैकिंग हो सकती है। या फिर क्रैकिंग क्यों हो सकती है? Cracking is occur due to improper mixing of oil and water. या तो ऑयल और वाटर की इम्प्रॉपर मिक्सिंग हुई है, या फिर ऑयल और वाटर को गलत रेशियो में ऐड किया हुआ है, तो इन दोनों ही कंडीशन में क्रैकिंग हो जाएगी। और क्रैकिंग का मतलब क्या होता है वो सुनो। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ऑयल और वाटर को यहाँ पे हम मिक्स करते हैं, तो जब क्रैकिंग होगी ना तो ऑयल अलग हो जाएगा, वाटर अलग हो जाएगा, वापस से ये इमिसिबल हो जाएंगे। तो ये क्यों हो रहा है, क्रैकिंग क्यों होती है? क्रैकिंग को हम ब्रेकिंग भी कहते हैं। ब्रेकिंग इसलिए कहते हैं क्योंकि दोनों लेयर अलग हो गई, दोनों लेयर ब्रेक हो गई, ऑयल अलग हो गई, वाटर अलग हो गई। और ये हो क्यों रहा है? क्योंकि या तो आपने रेशियो गलत ले लिया, ऑयल का रेशियो गलत ले लिया, वाटर का रेशियो गलत ले लिया, या फिर आपने सही से मिक्सिंग नहीं करी, जिसकी वजह से दोनों लेयर जो है वापस सेपरेट हो चुकी है। Emulsion get separated into two layer, oil and water. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं फ्लोक्यूलेशन। फ्लोक्यूलेशन आप सभी जानते हैं, आपको पता है कि अगर आपको emulsion बनाना है तो आपको डिस्पर्स पार्टिकल की, डिस्पर्स फेस के पार्टिकल की साइज छोटी रखनी है। अगर अच्छा emulsion बनाना है तो पार्टिकल साइज छोटी रखनी है। पर अगर आप पार्टिकल साइज छोटी रखते हो तो सरफेस एरिया बढ़ जाता है, और सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से सरफेस फ्री एनर्जी भी बढ़ जाती है। आई रिपीट, अगर आपको emulsion बनाना है, सस्पेंशन बनाना है, तो आपको पार्टिकल साइज छोटे रखने होते हैं, पर छोटे पार्टिकल साइज की वजह से सरफेस एरिया बढ़ जाता है, और सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से सरफेस फ्री एनर्जी बढ़ जाती है, और सरफेस फ्री एनर्जी जहां पर बढ़ गई वहां पर स्टेबिलिटी कम हो जाती है। ठीक है, तो फ्लोक्यूलेशन में क्या होता है, ध्यान से सुनो। अब इस स्टेबिलिटी को सही करने के लिए ये पार्टिकल जो छोटे हैं ना, ये आपस में इस तरह से जुड़ जाते हैं। देखो आप, ये पार्टिकल आपस में इस तरह से यहाँ पर जुड़ चुके हैं और इन्होंने बना लिया फ्लोक्यूल। और अगर फ्लोक्यूल बन गया, पार्टिकल आपस में जुड़ गए, तो पार्टिकल साइज बड़ी हो गई, और पार्टिकल साइज बड़ी होने पर सरफेस एरिया कम हो जाता है, क्योंकि हमें पता है कि पार्टिकल साइज छोटी होने पर सरफेस एरिया बढ़ता है। तो यहाँ पर क्या करा इन्होंने, सारे पार्टिकल आपस में मिलकर फ्लोक्यूल बना लिए, और फ्लोक्यूल बनने से क्या होता है, सरफेस एरिया कम हो जाता है। फ्लोक्यूल बनने से पार्टिकल साइज बढ़ गई, और पार्टिकल साइज बढ़ती सरफेस एरिया कम, और अगर सरफेस एरिया कम तो सरफेस फ्री एनर्जी भी कम, और इसकी वजह से स्टेबिलिटी आती है थोड़ी बहुत।
ठीक है, पर स्टेबिलिटी लाने के चक्कर में ये फ्लॉक्यूल बना रहे हैं और फ्लॉक्यूल खुद ही एक कारण है अनस्टेबिलिटी का। तो फ्लॉक्यूल बनने की वजह से अनस्टेबल हो जाता है emulsion. देखा जाए तो स्टेबिलिटी भी हो रही है पर अनस्टेबल भी तो हो रहा है, ठीक है, तो फ्लॉक्यूलेशन की वजह से भी अनस्टेबल हो जाते हैं emulsion. नेक्स्ट हम देखते हैं फेज इन्वर्जन। तो देखो नाम से ही पता लग रहा है कि फेज इन्वर्जन में क्या होगा, फेज ही चेंज हो जाएगा। अगर आपका emulsion पहले ऑयल इन वाटर था तो अब आपका emulsion वाटर इन ऑयल हो जाएगा, और अगर आपका emulsion पहले वाटर इन ऑयल था तो आपका emulsion चेंज होके ऑयल इन वाटर हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, फेज इन्वर्जन क्यों होता है? Phase of emulsion get change during formulation. Formulation मतलब emulsion बनाने के दौरान, मान लीजिए आप ऑयल इन वाटर बना रहे हैं तो गलती से वो वाटर इन ऑयल में कन्वर्ट हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है? मिक्सिंग प्रॉब्लम की वजह से। अगर आप सही से मिक्स नहीं कर रहे तो उसके चक्कर में फेज ही चेंज हो जाएगा आपके emulsion का, या फिर आपने डिस्पर्स फेज गलत ऐड कर दिया है तो या तो डिस्पर्स फेज को गलत ऐड करने से या फिर मिक्सिंग सही से नहीं करने से आपका फेज इन्वर्जन हो जाता है। मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और आप बना रहे हैं ऑयल इन वाटर emulsion, पर आप मिक्सिंग सही से नहीं कर रहे या फिर आपने डिस्पर्स फेज ही गलत लिया है, तो उस कंडीशन में ऑयल इन वाटर की जगह आपका वाटर इन ऑयल emulsion बन जाएगा, मतलब यहाँ पर फेज ही चेंज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है physical and chemical property change. जैसा कि आप सभी को पता है emulsion बनाने के लिए हमें एक चाहिए डिस्पर्जन मीडियम, एक चाहिए हमें डिस्पर्स फेज। इन दोनों को मिक्स करेंगे तो आपका emulsion बन जाएगा। अब ये दोनों इमिसिबल लिक्विड है और इनको मिसिबल किससे बनाते हैं? इमल्सिफाइंग एजेंट से। तो क्या होगा अगर ये इमल्सिफाइंग एजेंट आपके emulsion की प्रॉपर्टी को चेंज कर दे? देखो कुछ कह नहीं सकते ना, हम तो इमल्सिफाइंग एजेंट डाल रहे हैं, क्यों? ताकि दो इमिसिबल लिक्विड मिसिबल हो जाए और हमारा emulsion बन जाए। पर कल को अगर इमल्सिफाइंग एजेंट ने रिएक्शन शो कर दी, अगर इमल्सिफाइंग एजेंट ने हमारे emulsion की पीएच को चेंज कर दिया, उसकी स्टेबिलिटी को चेंज कर दिया, और भी कई तरह से चेंज ला सकता है, उसके कलर को चेंज कर दिया, ऑर्डर को चेंज कर दिया, टेस्ट को चेंज कर दिया, तो फिर ये तो प्रॉब्लम है। तो कई बार क्या होता है, इमल्सिफाइंग एजेंट की वजह से आपके जो emulsion है उसमें pH, odour, taste, stability, colour, इन सब में चेंज आने की संभावना होती है। और ये जरूरी भी है डालना, इमल्सिफाइंग एजेंट जरूरी भी है। तो हमें ध्यान रखना चाहिए इमल्सिफाइंग एजेंट हमारा इनर्ट हो, स्टेबल हो, नॉन टॉक्सिक हो और इजीली अवेलेबल हो। ऐसा अच्छा इमल्सिफाइंग एजेंट हमें डालना होता है emulsion में, यूज लेना होता है emulsion में, ठीक है। Now next is theories of emulsion.
हम स्टार्ट करेंगे मल्टी मॉलिक्यूलर थ्योरी से और मोनोमोलिकुलर थ्योरी काफी इजीली हम समझ लेंगे और ये भी इजी है। देखो मैं आपको कंसेप्ट समझाता हूं पहले। जैसा कि आप जानते हैं emulsion बनाने के लिए आपको पार्टिकल साइज कैसे चाहिए, स्मॉल चाहिए। तो यहाँ पर मैंने लिखा है as we know in emulsion particle size is small, बहुत ही छोटे होते हैं पार्टिकल साइज, टू स्मॉल लिखा है मैंने। Due to small particle size more will with the surface area. आपको पता है कि अगर पार्टिकल साइज कम होगी तो सरफेस एरिया ज्यादा होगा, और अगर सरफेस एरिया ज्यादा होगा तो क्या ज्यादा होगा, सरफेस फ्री एनर्जी भी ज्यादा होती है। और अगर सरफेस फ्री एनर्जी ज्यादा होती है तो यहाँ पर स्टेबिलिटी कम हो जाती है। ठीक है, तो ये बात आपको पता है। अभी हमने पढ़ा कि emulsion बनाने के लिए पार्टिकल साइज कम होना चाहिए, पर पार्टिकल साइज कम होने की वजह से सरफेस एरिया ज्यादा हो जाता है। सरफेस एरिया ज्यादा होने की वजह से सरफेस फ्री एनर्जी ज्यादा हो जाती है, और इसके ज्यादा होने की वजह से हमारी स्टेबिलिटी कम हो जाती है। थर्मोडायनेमिकली स्टेबिलिटी जो है emulsion की वो कम हो जाती है। तो हमें उसे सही करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सर्फेक्टेंट को ऐड करना पड़ेगा। किसको ऐड करना पड़ेगा, सर्फेक्टेंट को ऐड करना पड़ेगा। मैं आपको बताता हूं सर्फेक्टेंट क्या होते हैं। सर्फेक्टेंट वो होते हैं जो कि सरफेस टेंशन को कम कर दे। अगर मैं आपको स्ट्रक्चर दिखाऊं सर्फेक्टेंट की तो आपको यहाँ पे दिख रहा है, एक तो होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट, ये जो हेड है ना, हेड होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट, और ये जो आपको दिख रही है टेल, ये जो टेल है ये होती है हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफोबिक मतलब पानी से डरने वाली, और अगर ये पानी से डरेगी तो ऑयल से प्यार करेगी। तो ध्यान रखना जो टेल होती है वो हाइड्रोफोबिक होती है, और आप कह सकते हैं लिपोफिलिक होती है। ऑयल से प्यार करेगी तो क्या होगी, लिपोफिलिक होती है। तो आप बोलो कि हेड पार्ट जो है वो है हाइड्रोफिलिक और टेल पार्ट जो है वो है लिपोफिलिक। ठीक है, तो यहां पर क्या होने वाला है, अगर मैं आपको डायग्राम से समझाऊं तो मान लीजिए ये टेल पार्ट है, और टेल पार्ट कैसा होता है, लिपोफिलिक। तो अंदर ही अंदर क्या होगा, ऑयली ऑयल होगा, क्योंकि टेल पार्ट लिपोफिलिक होता है तो जितना भी ऑयल होगा ना emulsion में वो अंदर की तरफ होगा। और emulsion में हम क्या करते हैं, ऑयल और वाटर को मिक्स करते हैं। ऑयल तो हमें पता लग गया कहां पर होगा, टेल की तरफ, और वाटर कहां पे होगा, हाइड्रोफिलिक पार्ट पे, हेड की तरफ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हेड पे जो है वाटर पार्ट मैंने अटैच करा हुआ है। तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिला कि जब आपने सर्फेक्टेंट डाला तो ऑयल पार्ट भी यहाँ पर है और वाटर पार्ट भी यहाँ पर है, दोनों आपस में जुड़ चुके हैं, both are mixed completely with the help of surfactant. तो इस तरह से सर्फेक्टेंट काम करता है, यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाता है वो। एक होता है हाइड्रोफिलिक पार्ट, एक होता है लिपोफिलिक पार्ट। जो टेल होती है वो लिपोफिलिक होती है, जो हेड होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है। तो आप देख सकते हैं हेड पे वाटर के मॉलिक्यूल हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक तो मोनोमोलिकुलर है, एक मल्टीमोलिकुलर है। कंसेप्ट दोनों में सेम ही है, दोनों में पार्टिकल साइज छोटी होती है, सरफेस एरिया ज्यादा होता है, सरफेस फ्री एनर्जी ज्यादा होती है, जिसकी वजह से थर्मोडायनेमिकली स्टेबिलिटी कम होती है। फिर वहां पर हमें सर्फेक्टेंट डालना होता है और सर्फेक्टेंट इस तरह से काम करता है। तो फिर जब सारा प्रोसीजर सेम है तो यहाँ पर नाम मल्टीमोलिकुलर और यहाँ पर मोनोमोलिकुलर क्यों? तो आप देख सकते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट एक सिंगल लेयर बनाता है, या तो आप इमल्सिफाइंग एजेंट बोल लो या फिर आप बोल लो सर्फेक्टेंट, जो कि अभी हमने पढ़ा। तो सर्फेक्टेंट यहाँ पर एक सिंगल लेयर बनाता है, सिंगल इमल्सिफाइंग एजेंट और we can say single surfactant of particle is used. और अगर एक सिंगल लेयर आपको दिख रही है, दिस वन, ये जो सिंगल लेयर है बाहर रेड कलर से, ये एक ही लेयर है ना, that's why it is monomolecular, एक ही मॉलिक्यूल है, एक ही लेयर है। पर बात करते हैं मल्टी मॉलिक्यूलर की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मल्टी लेयर से मल्टी मॉलिक्यूल से, वेट ए मिनट, मल्टी यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉलिक्यूल से, इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया मल्टी मॉलिक्यूलर, कंसेप्ट दोनों में सेम है। Now third is solid particle adsorption theory. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, अगर emulsion बनाना है तो दो फेज चाहिए, disperse phase and dispersion medium. Dispersion medium जो है ज्यादा अमाउंट में होता है और जो डिस्पर्स फेज है वो कम होते हैं अमाउंट में, ठीक है। तो अब क्या होता है, डिस्पर्स फेज धीरे धीरे नीचे आके सेटल होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो हमें इन्हें सेटल नहीं होने देना, हमें इन्हें मिक्स करके रखना है। तो मैंने आपको कल एग्जांपल बताया था जब मैंने आपको सस्पेंशन पढ़ाया था कि अगर आपको पार्टिकल को ऊपर ही रखना है, पार्टिकल को नीचे नहीं आने देना, तो आप इस डिस्पर्जन मीडियम की विस्कोसिटी बढ़ा दो। क्योंकि मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, मान लीजिए यहाँ पर शहद है, हनी है, और यहाँ पर आप कोइन रख रहे हैं, तो कोइन बहुत धीरे धीरे नीचे आएगा क्योंकि शहद जो होता है उसकी विस्कोसिटी ज्यादा होती है। वहीं अगर मैं बात करूं, एक कंटेनर में पानी है और उसके ऊपर आप कॉइन रख रहे हो तो कॉइन फटाफट नीचे आ जाएगा क्योंकि पानी की विस्कोसिटी बहुत कम होती है एज कंपेयर टू शहद। तो वही बात हो गई, अगर आपको पार्टिकल को धीरे धीरे नीचे लाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, विस्कोसिटी बढ़ानी पड़ेगी, शहद की तरह बढ़ना पड़ेगा। तो विस्कोसिटी बढ़ानी पड़ेगी मीडियम की, डिस्पर्जन मीडियम की विस्कोसिटी बढ़ानी पड़ेगी। तो ध्यान रखना, यहां पर हम क्या करते हैं, पार्टिकल को धीरे धीरे सेटल करने के चक्कर में विस्कोसिटी बढ़ा देते हैं डिस्पर्जन मीडियम की। तो जब हम विस्कोसिटी बढ़ाएंगे डिस्पर्जन मीडियम की तो पार्टिकल धीरे धीरे नीचे आएंगे, धीरे धीरे सेटल होंगे और हमारा emulsion बहुत ही अच्छा स्टेबल होगा। तो ये हम किसकी मदद से करेंगे, ये हम करेंगे with the help of colloidal clay. We can increase viscosity of dispersion medium. Now next is formation of electrical double layer.
तो ये वाला हमने लास्ट लेक्चर में देखा था सस्पेंशन में, हमने देखा था कि हमने एक पार्टिकल को नेगेटिवली चार्ज कर दिया तो उसके चारों तरफ पॉजिटिव चार्ज आ गया, फिर हमने पॉजिटिव चार्ज के बाहर अपने आप नेगेटिव आ गया और फिर नेगेटिव के बाहर अपने आप पॉजिटिव आ गया। मतलब एक बार हमें क्या करना है, पार्टिकल को चार्ज करना है, फिर आपस में लेयर्स बनती रहेंगी और जितना अच्छे से ये बनेंगी उतना ही अच्छे से ये मिक्स होंगी। तो ये लास्ट लेक्चर में हमने बात कर ली थी इलेक्ट्रिकल डबल लेयर की, आप चाहो तो उस कंसेप्ट को यहाँ पर भी लगा सकते हो, ठीक है। सस्पेंशन में हमने बात करी थी। नेक्स्ट हम चलते हैं फॉर्मुलेशन ऑफ emulsion. Emulsion हमें बनाना है तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करना। फर्स्ट सेमेस्टर में मैंने आपको पढ़ाया था dry gum method, wet gum method, bottle neck method, वो सारी मेथड है emulsion को बनाने की। आपको आई बटन पर लिंक भी शो हो रही होगी, साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे रखी है। तो हमें क्या करना है, emulsion को फॉर्मुलेट करना है। आप वहां से देखिए, तीन मेथड है, आठ नौ मिनट की मेथड है, काफी इजी है, आपको आसानी से याद हो जाएगी, ठीक है। अब आपके सिलेबस में मेंशन किया हुआ है formulation of emulsion with the help of HLB method. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, HLB method से, HLB स्केल से, हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस का जो स्केल है उसकी मदद से आपको emulsion बनाना है। तो आप कैसे बनाओगे HLB स्केल की मदद से emulsion? देखो आप सभी जानते हो emulsion में आपको क्या चाहिए, डिस्पर्स फेस और डिस्पर्जन मीडियम चाहिए, ठीक है। तो हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस किस तरह से emulsion बनाने में आपकी मदद करेगा वो देखो। With the help of this we can easily choose emulsifying agent is used in emulsion. कौन सा emulsifying एजेंट हमें emulsion के अंदर यूज करना है वो हम पता करेंगे with the help of HLB method. तो हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस से हम क्या पता करेंगे कि कौन सा इमल्सिफाइंग एजेंट हमें यूज करना है। मान लीजिए अगर आपकी वैल्यू आ रही है एट टू सिक्सटीन, अगर आपके सर्फेक्टेंट की वैल्यू क्या आ रही है एट टू सिक्सटीन आ रही है, तो वो ऑयल इन वाटर में यूज होगा। पर वहीं अगर आपकी सर्फेक्टेंट की वैल्यू थ्री टू सिक्स आ रही है तो आप बना सकते हैं वाटर इन ऑयल emulsion. तो आपको पता लग गया ना कि अगर वैल्यू आ रही है एट टू सिक्सटीन के बीच में तो ऑयल इन वाटर emulsion बनेगा, ठीक है। वो सर्फेक्टेंट हम कहाँ डालेंगे, ऑयल इन वाटर emulsion में डालेंगे। और अगर वैल्यू आ रही है थ्री टू सिक्स के बीच में तो सर्फेक्टेंट को हम कहाँ डालेंगे, वाटर इन ऑयल emulsion में डालेंगे। तो with the help of HLB scale we can easily detect the emulsifying agent, which emulsifying agent is used in emulsion, ठीक है। नेक्स्ट है आपका preservation of emulsion. हमें क्या करना है, emulsion को बचा के रखना है। देखो emulsion में क्या होता है, ऑयल होता है और वाटर होता है, और जहां पर पानी होता है, कहते हैं ना जल ही जीवन है, तो पानी में क्या होते हैं, बैक्टीरिया की ग्रोथ के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, माइक्रोबियल कंटामिनेशन के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो हमें emulsion को बचा के रखना है, हमें emulsion को सेफ स्टेबल रखना है through out its shelf life.
उसकी एक्सपायरी डेट तक, शेल्फ लाइफ बोल लीजिए या फिर आप बोल लीजिए एक्सपायरी डेट तक हमें emulsion को बचा के रखना है। To keep emulsion stable and effective till expiry date और we can say shelf life. तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा? प्रिजर्वेटिव यूज करने पड़ेंगे। ये प्रिजर्वेटिव नॉन टॉक्सिक होने चाहिए, इनर्ट, किसी से भी रिएक्ट ना करें ऐसे होने चाहिए, चीप होने चाहिए, साथ ही साथ स्टेबल होने चाहिए। ठीक है, अभी जैसे मान लीजिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ हो रही है emulsion में, तो मुझे उन्हें रोकना है, तो मैं क्या यूज करूंगा? मिथाइल पैराबेन, बेंजोइक एसिड, अलग अलग है ये, मिथाइल पैराबेन अलग है, बेंजोइक एसिड अलग है। मैं यूज कर सकता हूँ मिथाइल पैराबेन, बेंजोइक एसिड, जिसकी मदद से मैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो करने से रोक सकता हूँ emulsion में। जनरली माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करने आ रहे थे emulsion में, पर हमने क्या डाला हुआ है? प्रिजर्वेटिव, जैसे मिथाइल पैराबेन, बेंजोइक एसिड। ये क्या करते हैं? बैक्टीरिया की ग्रोथ को कम करते हैं। ठीक है, तो जो भी हम प्रिजर्वेटिव डाल रहे हैं वो प्रिजर्वेटिव टेस्टलेस होना चाहिए, कलरलेस होना चाहिए, ओडरलेस होना चाहिए, क्योंकि अगर प्रिजर्वेटिव का टेस्ट आएगा तो हमारे emulsion का टेस्ट खराब, प्रिजर्वेटिव का कलर आएगा तो हमारे emulsion का कलर खराब, और प्रिजर्वेटिव की खुशबू आएगी तो हमारे emulsion की खुशबू खराब। तो हमें याद रखना होगा कि जो भी प्रिजर्वेटिव हम यूज ले रहे हैं emulsion को बचाने के लिए, वो टेस्टलेस, कलरलेस, ओडरलेस होना चाहिए, साथ ही साथ नॉन टॉक्सिक, नॉन इरिटेंट और स्टेबल। क्लियर हो गया आपको? और ऐसा प्रिजर्वेटिव आपको लेना है जिसकी कम कंसंट्रेशन में ही वो बैक्टीरिया को बहुत अच्छी तरह किल कर दे। तो ये तो हो गई बात preservation from micro organism. Next है preservation फ्रॉम ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन से क्या होता है, आपका emulsion जो है खराब हो सकता है। तो आपको अगर emulsion को ऑक्सीडेशन होने से बचाना है तो आपको यूज करना पड़ेगा एंटीऑक्सीडेंट। एंटीऑक्सीडेंट जैसे BHT, BHT का फुल फॉर्म होता है ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीटोलिन। तो अगर आपको ऑक्सीडेशन से बचाना है आपके emulsion को, तो आपको एंटीऑक्सीडेंट यूज करना पड़ेगा जैसे BHT, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीटोलिन। क्योंकि अगर आपके emulsion का ऑक्सीडेशन हो गया तो ऑक्सीडेशन होने के बाद emulsion जो है रेंसिडिटी आ जाएगी उसमें, रेंसिड मतलब खराब हो जाएगा और स्पॉइल हो जाएगा, सड़ जाएगा, खराब हो जाएगा। ठीक है, तो इसको बचाने के लिए एंटीऑक्सीडेंट डालो ताकि ऑक्सीडेशन ना हो। अब एंटीऑक्सीडेंट कैसा होना चाहिए? Stable, non toxic, non irritant और स्टेबल के साथ साथ इफेक्टिव होना चाहिए कम कंसंट्रेशन में। अगर मान लीजिए मैंने एंटीऑक्सीडेंट कम कंसंट्रेशन में डाला भी है तो भी वो अपना काम अच्छे से करे।
नेक्स्ट है आपके पास rheological property of emulsion. Rheological property ये आपकी यूनिट नंबर टू है PHYSICAL PHARMACEUTICS में। रियोलॉजिकल का मतलब होता है फ्लो प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एक बात बताइए, अगर आप emulsion बना रहे हैं तो emulsion मान लीजिए मैं स्किन पे लगा रहा हूं तो इजीली स्प्रेड होना हो जानी चाहिए ना स्किन पे। तो इजीली स्प्रेड कब हो जाएगी, इजीली आप कब लगा पाओगे, जब आपके emulsion की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होगी। तो emulsion की फ्लो प्रॉपर्टी भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि मान लीजिए मैं स्किन पे emulsion को लगा रहा हूँ, तो जब मैं स्किन पे लगा रहा हूँ तो मैं उसे स्प्रेड करूंगा स्किन पे, तो फिर स्प्रेडेबल प्रॉपर्टी भी अच्छी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि emulsion जो है उसकी फ्लो प्रॉपर्टी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो बोतल से निकल जाए, ट्यूब से निकल जाए। मान लीजिए आपने emulsion बनाया, पता लगा वो बोतल से ही नहीं निकल पा रहा, उसकी फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी नहीं है, तो फिर किस काम का emulsion। दूसरा, अगर मैं emulsion का इंजेक्शन लगाता हूं तो इंजेक्शन की नीडल में से वो लिक्विड पास हो जाना चाहिए, emulsion निकल जाना चाहिए इंजेक्शन की नीडल में से, ठीक है। Emulsion जो है स्किन पे स्प्रेड हो जाना चाहिए आसानी से, ठीक है। Flow change during manufacturing under stress. देखो यहाँ पर जब हम मैन्युफैक्चर करेंगे emulsion को तो वहां पर फ्लो सही से होना चाहिए, मिक्सिंग सही से होनी चाहिए, क्योंकि फ्लो प्रॉपर्टी सही होगी, मिक्सिंग सही होगी, तभी तो emulsion स्टेबल बनेगा। अब आपको यहाँ पे दे रखा है emulsion are rheological similar to suspension but they are differ in three ways. तो ये तीन कारण दे रखे हैं कि emulsion और सस्पेंशन अलग अलग क्यों है। तो मैंने तो क्रॉस लगाया हुआ है, फिर भी आपको रीड आउट करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ emulsion की फ्लो प्रॉपर्टी पूछी हुई है। साथ ही साथ डाइल्यूट emulsion जो होते हैं वो न्यूटोनियन फ्लो रखते हैं। न्यूटोनियन फ्लो क्या होता है, जितना ज्यादा मैं स्ट्रेस लगाऊंगा, जितना ज्यादा मैं शीयर स्ट्रेस दूंगा, उतना ही ज्यादा स्ट्रेन आएगा, उसे हम कहते हैं न्यूटोनियन फ्लो। और नॉन न्यूटोनियन क्या होता है, मान लीजिए मैंने स्ट्रेस लगाया तो शुरू में तो शायद ही कोई स्ट्रेन आए, ठीक है, मतलब जितना स्ट्रेस मैं लगा रहा हूं उतना स्ट्रेन नहीं आएगा शुरू शुरू में, उन्हें हम कहते हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लो, जिसका एग्जाम्पल है लोशन। और न्यूटोनियन फ्लो का एग्जाम्पल है, आपके कई सारे एग्जाम्पल होंगे जितने भी मैंने आपको यूनिट नंबर टू में बताए हैं, ठीक है। जैसे microemulsion हो गया हमारा, तो microemulsion जो होता है वो न्यूटोनियन फ्लो रखता है और स्टेबल भी होता है microemulsion. चलिए यहाँ पर आपको बता रखा है rheological property of emulsion can be controlled by, आप किस तरह से आपकी फ्लो प्रॉपर्टी कंट्रोल कर सकते हो emulsion की। या तो आप डिस्पर्स फेज की कंसंट्रेशन बढ़ा के कम करके, मान लीजिए कम विस्कस है तो डिस्पर्स फेज की कंसंट्रेशन बढ़ा दो, और अगर बहुत ज़्यादा है तो डिस्पर्स फेज की कंसंट्रेशन को कम कर दो। तो विस्कोसिटी भी आप चेंज कर सकते हो, पार्टिकल साइज पे भी डिपेंड करती है, जो आपका डिस्पर्जन मीडियम है उसकी विस्कोसिटी पे भी डिपेंड करती है। देखो फ्लो प्रॉपर्टी बढ़ानी कम करनी है, अगर फ्लो प्रॉपर्टी बढ़ानी है तो विस्कोसिटी जो है आपकी कंटिन्यूअस फेज की, मतलब डिस्पर्जन मीडियम की उसको बढ़ाना कम करना पड़ेगा, पार्टिकल को ज़्यादा या कम करना पड़ेगा, मतलब उसकी कंसंट्रेशन और उसकी साइज, इन सब पे क्या करती है रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी जो है emulsion की वो डिपेंड करती है। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा रियोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ emulsion. उससे पहले वेट ए मिनट, उससे पहले हमने देखा preservation of emulsion, उससे पहले हमने देखा फॉर्मुलेशन ऑफ emulsion, उससे पहले हमने देखी theories of emulsion, monomolecular, multimolecular, solid particle adsorption and formation of electrical double layer. उससे पहले हम देख रहे थे यहाँ पर theories से पहले हमने देखा था problems in emulsion during formulation and storage, creaming, coalescence, breaking, flocculation, phase inversion, physical and chemical property. उसके बाद हमने देखा था types of emulsion and emulsion होता क्या है। तो आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। आज आपकी PHYSICAL PHARMACEUTICS कंप्लीटली कवर हो चुकी है। यूनिट 4, 5th, 1, 2, 3 सारी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉलो करके जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही सिलेबस से मैंने पुटअप कर रखे हैं। पहली वीडियो आपको मिलेगी प्लेलिस्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की और वही क्वेश्चन रिपीट होते हैं। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.